ही एवरिवन वेल्कम बैक टू माई चैनल आइम क्रेस्ट कैसे हैं आप सब सो आज में रिव्यू करने वाली हूँ है अन्वाइबे ने जो न्यू लांज किये है अन्वाइबे रनवे मैट डिवल लिपस्टिक जो ही विट आगन ओईल है अन्वाइबे ने इससे पहले भी आ कर सकते हैं अब रिसेंट लिवाइबे ने डिवल लिपस्टिक जो ही लांज की जो कि थोड़ी सी यूनिक पाकेजिंग में है लाइक एक ही लिपस्टिक में आपको दो लिपस्टिक रिसीव हो जाए अगर आप इस प्रडिक में इंट्रेस्टेड हैं गाई तो इस वीडिय रेंज है इसमें आपको जित्ती भी पैकेजिंग आती है वो ऐसे गोल्डन पैक में मिलता है तो पैकेजिंग वाइस बहुत अच्छी है प्राइज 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 थोड़ी सी हाई लगती है बट यह हमेशा आफ्टर डिसकाउंट ही मिलेगा 40% 25 30% बट मेरी किसमत मैंने 50% off में लिया था तो अगर 325 रुपीज है तो मुझे यह 163 रुपीज में मिल गया था तो बहुत जादा लेक ग्रेट डिल जिसे बोलते है वो मुझे मिला है और यह दो लिप्स्टिक आपको 163 रुपीज में मिल रहा है तो यार क्या चाहिए यार बच्ची की जान लिप्स्टिक है तो अच्छी डील रही है तो इसमें आपको like product quantity मिल जाती है इच लिप्स्टिक में 3.5 ग्राम लाइक दोनों लिप्स्टिक में 3.5 ग्राम 3.5 ग्राम आपको लिप्स्टिक जो है रिसीव होती है तो इसकी आउटर पैकेजिं में आपको यह शेड नंबर औ इसमें आपको कुछ भी पता नहीं चलेगा आपने ले लिया है उसकी बाद जब बहुत साई लिप्स्टिक का पर order करोगे तो आप थोड़े से confused हो सकते हो बड़ जैसे ही आप लिप्स्ट्री या हैंड स्वेच करोगे तो आपको वो color अच्छे से पता चल जाएगा इसमें 3 highlights इस टाइप से जो ही लिखा हुआ है बट यह नहीं लिखा हुआ है पिंग फैमिली से है या रेड फैमिली से है तो थोड़ा सा confusion आपको हो सकता है इसमें यहाँ पे आपको जित्ते भी claim से वो mention है और यह जो lipstick के guys यह cruelty free तो हमरे lips के लिए भी बहुत अच्छा है तो मैं यहाँ पे इसे open करके आपको बता देती है इस टाइप की जो इसके actual packaging है packaging आपको इस टाइप की receive होती है matte black packaging है और इसकी packaging की बात करो तो बहुत ही ज़्यादा sturdy packaging है आप इसे easily like अराम से travel करते हैं लेके जा सकते हैं विकास यह अगर आप travel कर रहे हैं और यह लेके जा रहे तो बहुत अच्छा है आपको बहुत सारी lipstick एक साथ carry करने की ज़रत नहीं है तो travel friendly है easily आप लेके जा सकते हो और इसकी packaging में आपको बता हूँ तो जैसे मैंने इसे open कर लिया आप देख सकते हो तो मैं इसे बंद करूँगी तो आपको tick का sound आएगा इस ट्राइप से भी तो आपको tick का sound आएगा इसका मतलब यह है कि बहुत अच्छे से lock हो गया है और यह उसके बाद यह वापस नहीं करते हो आपको बहुत सारी लिप्स्टिक एक साथ कारी करने की जरूरत नहीं है तो उसे साब से बहुत अच्छा लगा है पैकेजिंग भी बहुत जादा अच्छी है बट एक चीज है कि अगर आपने आपको आपको नहीं चलेगा कुछ पता नहीं चलेगा बिकॉस यहां प करते हैं फिर्स्त यह क्लेम करता है फिर्स्त क्लेम कर रहे हैं लॉंग लास्टिंग अनतला नहीं रहता है इसमे ml कोध ?, तो आपने कोई हैवी मील है तो आपके इनर कॉनर से थोड़ा सा फेड आउट होगा पूरी पूरा दरीक से वैनिश नहीं होगा कलर बहुत अच्छे से रह जाता है ऐसा नहीं लगेगा कि आपने बुरी तरीके से खाना खाये आपको लिप्स्टिक लगानी नहीं आती है ऐसा आपको बिल्कुल नहीं लगेगा लिप्स्टिक रह जाती है बस थोड़ा सा फेड आउट होता है अगर आप थोड़ा सा टच अप करते हैं तो आपके लिप्स पे रह जाती है या इसका अगर मैं टाइम बताओ कि कितने टाइप तक रहती है चार से पांच बहुत अच इसे लगाने से पहले अगर आपने लिप नहीं अपलाई किया तो आप बिल्कुल भी रिग्रेट नहीं करोगे कि मैंने लिप क्यों नहीं लगाया इसे लगाने से पहले बहुत अच्छे से आपके लिप्स को मौशिराइज रखता है इसे बहुत अच्छे से वन स्टोग ए बहुत अच्छा सा पिग्मेंटेशन देता है यह कि पानी की कॉंटेक्ट में जाओगे तो यह बिल्कुल भी ब्लीड नहीं करता है यह क्रीजलेस है यह आपके बिल्कुल भी क्रैक्स में नहीं बैठता है जो कि विंटर्स में सीरिसली ऐसी लिप्स्टिक चाहिए होती है मैं कि आएगे सुपर मैट कर सकते हैं यह समय थोड़ा सा पाउडर डैप आ। अब देख सकते हैं यह इससे लाइक है यह इतना टरांसवर हुआ है अब देख सकते हैं अभी भी लिप्स्टिक वैसी ही बनी है जलिए मैं भी अपको इसके हैं लिप सद्ट geldi हुँ तो ये जो लिप्स्टिक है G a कुछ टायप की पैकेजिंग में आता है and दोनों साइट पे दो लिप्स्टिक है like इसायट सी आपको एक साइटो एक मिलती है आपको दूसरी साइड से ही आपको दूसरी लिपस्टिक मिलती है आप देख सकते है जो बुलिट लिपस्टिक है यह सीरिसली बहुत अमेजिंग है पैकेजिंग भाइस भी बहुत जाद अच्छी है लुकिंग वाइस तो ऑसम लगती है और दूसरी साइड भी आपको दूसर करके बतारी हूँ इसकी ताकि अच्छे से आपको कलर पता चल जाए तो दूसरा जो शेड है यह हाइलाइट स्थी यह फुल ब्राइट पिंग है और यह पिंग बहुत जादा अच्छा है आप देख सकते हैं बहुत ब्राइट पिंग है तो फर्स जो शेड है डिजाइन स्पॉटलाइट तो इसका स्वेच आप लिप्स पे भी देख सकते हैं बहुत अच्छा लग रहा है अगर आपकी स्किन टोन है मेडियूम टू और पेयर या डार्क स्किन टोन है तो भी बहुत अच्छी लगए तो दूसरा जो शेड है गाइस हाइलाइट तरी यह बहुत ही ब्राइट पिंग है तो यह भी बहुत अच्छी लगेगी अगर आपकी फेस स्किन टोन है मीडियम है या थोड़ा सा डस्की है तो भी पट अगर आपकी थोड़ी डार्क स्किन टोन है तो शाहिद तक आप लगे बट बहुत ही ब्यूटिफुल पिंक कलर है तो गई जो नेक्स लिप्स्टिक है इसका जो फ़र्स शेड है यह है क्लोजर 18 एंड यह जो शेड यह सिमिलर है अभी जो मैंने आपको पिंक शेड बताया है इसी से सिमिलर मुझे लगा है और यह फैमिली है पिंक प्लस पैमिली से बिलॉंग करा लेकि दोनों ही लिप्स्टिक दोनों साइड की लिप्स्टिक है वो पिंक है बट मुझे ऐसा लग रहा है कि दोनों पिंक सिमिलर है इसलिए एक शेड होगा थोड़ा कम दूसरा जो है फ़र्स लूप वन है और यह भी सिमिलर आपको आपको आप कि दो आपको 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 सोनों साह होगा है जोँने साथift के लिवाद़ जो further आपको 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 साथा है next क quickly नेक जो लिपस्टिक के का इसी रेड और फैमिली से है लाइक दोनों ही लिपस्टिक रेड है सो फॉर्स जो शेड है यह है फ्रो लुक 11 और यह जो शेड बहुत ही ज़दा ब्यूटिफुल शेड है भी मैं आपको स्वेच करके बता देती हूं आप देख सकते हैं आपको दिखने में सीरिसली बहुत अमेजिंग रेड लग रहा होगा सो यह जो शेड है यह थोड़ा सा पिंक अंडर टोन रेड है बहुत जादा पिंक नहीं मिलेगा आपको तो रेड में आपको थोड़ा सा लाइक बहुती माइनर सा लाइक बहुती कम आपको पिंक तर्चिस में मिलेगा तो नहीं जो शेड है यह शोस्टॉपर 5 और फुल अन रेड है लाइक एकदम ब्लड रेड या आप सौसी रेड बोलते हो एकदम पॉफेक्ट रेड चाहिए वही रेड आपको यह मिलने वाला है शोस्टॉपर 5 और यह बहुत जदा अमेजिंग रेड है कर दोड़िंग रेड़ जब से टाइब कर दो कर दोड़ है तो यह फाइनल लुक है आप देख सकते हैं त्री लिप्स्टिक में आपको 6 लिप्स्टिक रिसीव हो रही है और 6 के 6 अलग अलग बहुत ही अच्छे से कलर हैं और बहुत ही जादा बटरी और स्मूध है मिराज का वीडियो आप आप लोगो पसंद आया हो और मैं आपको डेफिनेटली बोलूँगे अगर आप इस लिप्स्टिक को ट्राय करना चाहते तो डेफिनेटली ट्राय कर सकते हैं मेरी तरफ से थम्जब मुझे बहुत अच्छा लगा है तो आज के लिए इतने हैं जितने मैंने कलर ले लेक मैंने थ्री लिप से परचेस कीई है तो मैं इसकी लिंक नीचे दिस्कुछ बोख से छोड़ दूगी अगर आपको अच्छे लग रहे हैं तो वहाँ पर जाके आप इसकी चेकाउट कर सते है पपल साइट पर सो आज की लिए इतने हैं गैसा है होप आप वीडियो पसंद आया हूँ पसंद आये तो आपको नहीं चैनल को सब्सक्राइब लाइक एंगर आप में वीडियो मिस्स नहीं करना चाते तो definitely आपको करना है बैल आइकन को अब मैंने कोई भी लेटेस्ट वीडियो स्था करें ऐसी आपको अगर कुछ वीडियो लाइक रिवीव वीडियो शेयो तो आप मुझे लाइक प्रिड़क के नेम मैंचन कर दीजेगा कमेंट सेक्शन में उसका रिवीव भी जरूर करूं हूँ थैंक फो वाचिंग गाइस ब